भारत की है कहानी सदियों से भी पुरानी है ज्ञान की ये गंगा।
तो आपको क्या चाहिए? आपको चाहिए इंडिया या आपको चाहिए भारत? इसी पर है आज का हमारा ये एपिसोड। नमस्कार, Jan Gan Man Reacts में आपका स्वागत है। मैं हूं मनीष शर्मा और आज एक बहस देश भर में छिड़ी हुई है। सोशल मीडिया पर हंगामा मचा पड़ा है, विपक्षी दलों के अंदर बखेड़ा खड़ा हो गया है। सब कह रहे हैं कि अरे ये क्या कर दिया, ये क्या करने वाले हो मोदी जी, आखिर इंडिया का नाम भारत आप कैसे कर सकते हो? लेकिन सबसे पहली चीज जो मैं कहना चाहता हूं, ये भारत का संविधान है मेरे हाथ में, और भारत के संविधान की उद्देशिका में लिखा है, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, ये पहली लाइन के अंदर दो बार भारत शब्द का इस्तेमाल है, हिंदी के अंदर जो है। प्रेम्बलम में लिखा है we the people of India, वहां इंडिया लिखा है। लेकिन जब अनुच्छेद वन की बात करते हैं तो वहां साफ-साफ लिखा है इंडिया that is Bharat, यानी संविधान के अंदर ये दोनों नामों का जिक्र है। लेकिन आज बहस हो रही है कि अगर इंडिया की जगह भारत क्यों इस्तेमाल कर लिया, ये तो संघीय ढांचे पर हमला हो गया जी, ये तो देश को बर्बाद करने की कोशिश हो गई जी। आखिर ये क्यों है? हुआ सिर्फ ये है कि राष्ट्रपति जी ने एक डिनर इनवाइट भेजा, महामहिम राष्ट्रपति जी ने जी ट्वेंटी देशों के प्रतिनिधियों को, और उसके अंदर लिखा हुआ है प्रेसिडेंट ऑफ भारत। बस यहीं से दिक्कत शुरू हो गई, यहीं से हंगामा शुरू हो गया है। कहा जा रहा है कि इंडिया को भारत क्यों कर दिया? संविधान में तो जिक्र है, साफ-साफ जिक्र है, साफ-साफ जिक्र है इंडिया that is Bharat, तो फिर ये नाम चेंज करने वाली बात कहां से आ गई? हां, ये हो सकता है जैसी चर्चा चल रही है कि अमृतकाल के लिए जो विशेष सत्र बुलाया गया है ना, उसके अंदर ऐसा प्रस्ताव लाया जाए कि इंडिया का नाम भारत किया जा सकता है। अब सवाल यह है कि अगर ये चर्चा शुरू हो गई तो इस पे हंगामा करने की जरूरत क्या है? अब देखिए विपक्षी दल जो है वो किस कदर परेशान है, ये देखिए। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, जब इंडिया गठबंधन बना तो एक तरफ राहुल गांधी ने पूरी शिद्दत से उनके जो सहयोगी हैं उन्होंने कहा कि ये तो हमने ही नाम रखा है, उधर अरविंद केजरीवाल की पार्टी भी इशारा कर रही थी तो हमारा ही मास्टर स्ट्रोक है। अब क्या कह रहे हैं वो सुनिए।
ऐसा क्यों किया जा रहा है? ऐसा कहा जा रहा है इसलिए किया जा रहा है क्योंकि इंडिया नाम का कई सारी पार्टियों का एक अलायंस बना है जिसका नाम इंडिया है। तो अगर किसी पार्टियों का अलायंस इंडिया बन जाता है तो वो देश का नाम बदल देंगे। देश तो 140 करोड़ लोगों का है, किसी एक पार्टी का देश थोड़ी है। कल मान लीजिए इस इंडिया अलायंस ने अपना नाम बदल के भारत रख लिया तो फिर भारत भी बदल देंगे।
फिर क्या भारत का नाम बीजेपी रखेंगे या भारत का नाम फिर क्या रखेंगे? मान लो इंडिया अलायंस ने कल एक मीटिंग करके अपना नाम इंडिया से बदल के भारत रख लिया, तो क्या ये फिर भारत का नाम भारत बदल देंगे? ये क्या मजाक है? देश है भाई, देश इतने हजारों साल पुराना भारत देश है, इतनी बड़ी पुरानी संस्कृति है।
आ गया ना सच सामने, कहते कहते मुंह से निकल गया ना। इतना पुराना भारत देश है, इतनी पुरानी संस्कृति है, यही तो चर्चा का मुद्दा है सारा अरविंद केजरीवाल जी, जो जिसको आप घुमाने की कोशिश कर रहे हैं। यही है भारत देश, यही है संस्कृति। और ये भी चर्चा करेंगे कि ये जो नाम की चर्चा हो रही है, इंडिया नाम, क्या ये भारत का अपना नाम है या विदेशियों द्वारा दिया गया नाम है? जिस हिंदुस्तान शब्द की चर्चा होती है, क्या वो इंडिया का अपना नाम है, भारत का अपना नाम है, या ये भी विदेशियों द्वारा दिया गया है? कहते हैं जब आक्रमणकारी मिडिल एज में भारत में आए, उन्होंने जब हमला किया तो वो सिंधु नहीं बोल पाते थे, तो सिंधु की जगह वो क्या बोलते थे, सा की जगह एच बोलते थे। तो सिंधु की जगह, सिंधु नदी के इधर रहने वाले सब हिंदू हो गए, तो उस जगह का नाम जहाँ हिंदू रहते हैं वो हिंदुस्तान हो गया। तो इस तरह कहते हैं वो नाम पड़ा। इसी तरह जब अंग्रेज आए तो इंडस वैली इसको कहा जाता था, उसी सिंधु से डेवलप होकर इंडस बना, तो इंडस के आधार पर उन्होंने कहा इंडिया। तो ये नाम तो अपभ्रंश है। तो मैं मैं मानता हूं ऐसा कि चीज़ें बदलती हैं, शब्द बदलते हैं और देशों के नाम बदलते हैं, ऐसा कई बार देखा गया है। लेकिन भारत को नाम बदलने की जरूरत क्या है? भारत का नाम तो प्राचीन समय से चला आ रहा है। और जब घर के अंदर कोई कथा होती है, जम्बू द्वीपे भारत खंडे बोला जाता है। Mahabharata आपको याद ही होगा, तो Mahabharata जब रची गई तो वो Mahabharata थी, महा इंडिया नहीं थी। लेकिन ये बात हजम नहीं हो रही विपक्षी दलों को, उनको लग रहा है कि ये तो मास्टर स्ट्रोक खेला था हमने इंडिया नाम रख के, वो कैसे चेंज हो गया। अब ये सुनिए कांग्रेस के पवन खेड़ा क्या कह रहे हैं।
सुना मोदी जी को अब इंडिया नाम से प्रॉब्लम हो गई और नाम बदल रहे हैं, भारत कर रहे हैं। अरे पूरा विश्वास रहा है मोदी जी आप पर। वैसे मनोरंजन अच्छी चीज है, करते रहना चाहिए, होते रहना चाहिए, लेकिन जी ट्वेंटी के वक्त मनोरंजन का जिम्मा खुद मोदी जी ने ले लिया अपने ऊपर, यह अच्छा नहीं लगा। इतनी घबराहट, इतना खौफ, अच्छा लग रहा है ये डर आपका हमें। वैसे मोदी जी, हम लोग ना इंडिया वाले नाक से सांस लेते हैं, मुंह से खाना खाते हैं, अब आप क्या करोगे? बदल दोगे ये भी? हंस रहा है पूरा देश। आप हमसे नफरत कीजिए, कोई दिक्कत नहीं, हमारे नेतृत्व से नफरत करते हैं कोई दिक्कत नहीं, हमारी विचारधारा से नफरत करते हैं हमें कोई दिक्कत नहीं, इंडिया से नफरत मत कीजिए, इंडियंस से नफरत मत कीजिए, भारत से नफरत मत कीजिए, भारतवासियों से नफरत मत कीजिए। और हां, नाक से सांस लेते रहिए, मुंह से खाना खाते रहिए। जय हिंद, जय भारत, जय इंडिया।
मजबूरी में बोलना पड़ता है, इंडिया के साथ साथ भारत बोलना ही पड़ता है, क्योंकि यही तो हमारी असली पहचान है। यही वजह है इस सारे माहौल के अंदर आपको अगर याद होगा कि जब भारत नाम पड़ा उसकी वजह थी Mahabharata पूरे रचा गया है, वो कहीं ना कहीं राजा भरत के नाम से दर्ज है। शकुंतला और राजा दुष्यंत की संतान भरत, Bharatvarsha उनके नाम पर पड़ा। और जब Mahabharata की कथा होती है तो ये तो हर किसी के जबान पे चढ़ा हुआ था। आप ये सुनिए जरा।
भारत की है कहानी सदियों से भी पुरानी, है ज्ञान की ये गंगा।
है ज्ञान की ये गंगा, ऋषियों की अमर वाणी, भारत की है ये कहानी। अब इस तरह चेंज करिए जरा खेड़ा जी, इंडिया की है ये कहानी, सदियों से भी पुरानी नहीं है, ये भारत की ही कहानी है। भारत ही वो प्राचीन नाम है जो हमारे इतिहास में दर्ज है, जो हमारी संस्कृति में दर्ज है, जिसके साथ हमारे कनेक्शन जुड़ा हुआ है। लेकिन आपको इससे तकलीफ होगी, बहुत तकलीफ होगी। वैसे सबसे मजेदार चीज़ ये थी कि जो अमिताभ बच्चन जी ने जो धीरे से चुटकी लिया, प्यार से, आ, कहते हैं ना जोर का झटका जोरों से लगा, बड़ा उन्होंने प्यार से झटका दिया जो जोर से लगा होगा कांग्रेस को। ये कहानी है, उन्होंने क्या ट्वीट किया है, छोटा सा ट्वीट है, भारत माता की जय, बस उन्होंने इतना कहा है और इसमें पूरी कहानी आ गई है। उन्होंने पूरा समर्थन दे दिया नाम बदले जाने को। और इसी तरह वीरेंद्र सहवाग हैं, उन्होंने भी जो अपनी बात कही है वो कहा है कि हम तो पहले से पहले से हम कहते रहे हैं कि इंडिया से कनेक्शन नहीं होता है, भारत से कनेक्शन। ये देखिए आपको ट्वीट दिखाते हैं। I always I have always believed a name should be one which instills pride in us, we are Bharatiya. India is a name given by the Britishers and it has long overdue to get our original name Bharat back officially. तो सहवाग तो आगे ये भी कह रहे हैं कि सिर्फ इतना ही ना रखे, टीम इंडिया को भी बदल दिया जाए, अब टीम इंडिया जो है बन जाए टीम भारत। तो ये बदलाव, अब सवाल है कि क्या विशेष सत्र बुलाया जाएगा, जो बुलाया गया है उसके अंदर ये बदलाव आएगा कि ये भी सिर्फ करंट मारा धीरे से, सिर्फ बहस छेड़ दी है, इंडिया वालों को करंट देने के लिए किया गया है, इंडिया गठबंधन को करंट देने के लिए किया गया। लेकिन यहाँ सवाल कई सारे और भी हैं। अब नोट जब आते हैं तो उसके अंदर लिखा होता है इंडिया, क्या वो भी बदला जाएगा? रिजर्व बैंक ऑफ भारत होगा, ऐसी पासपोर्ट है, आधार कार्ड है, ये सब चीज़ें हैं। ये सब सवाल है कि जब होगा तो क्या ये सब बदला जाएगा, और बदला जाएगा तो क्या तुरंत बदला जाएगा या वक्त लगेगा? ये सब अभी सवाल हैं जिनका जवाब मोदी सरकार को देना है। लेकिन एक चीज तो तय है कि विपक्षी दलों में जबरदस्त वो इस समय हिचकिचाहट चल रही है, गड़बड़ झाला चल रहा है, कंफ्यूज हैं। कुछ ऐसा हाल हो गया है जैसे पेपर देने गए हो मैथ का और आ गया हिंदी का पेपर, हिंदी की तैयारी करके गए नहीं, तो अचानक ही पेपर चेंज कर दिया है। ये पॉलिटिक्स के अंदर नॉर्मली इसको मास्टर स्ट्रोक कहा जाता है कि पूरी तैयारी कर ली 26 दलों ने मिलकर कि इंडिया के नाम पे वोट जुटाएंगे, पर यहां तो पेपर ही चेंज हो गया। अब देखना है कि इंडिया का अगला कदम क्या होगा, इंडिया गठबंधन का अगला कदम क्या होगा, और मोदी गवर्नमेंट क्या सिर्फ छेड़ रही है या सही में ऐसा बिल लेके आती है, देश का कानून बदल के इसको सिर्फ भारत करती है। इस पर नजर हमारी बनी रहेगी। इस एपिसोड में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।